हेलो गाइस, welcome करते हैं हमारे आज के और एक न्यू वीडियो में। एंड गाइस, आज हम लोग आप लोगों को बताएंगे कि आपका जो अकाउंट है, गेम अकाउंट है Clash Of Clans का, उसको आप लोग कैसे प्रोटेक्ट और कैसे सेफ रखें। किसी भी मतलब किसी से भी आप कैसे, किसी भी दुविधा से आप अपनी आईडी को कैसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो पहली बात, आप लोग अगर गूगल अकाउंट खेलते हो तो मैं अगर भाई सजेशन करूँ तो गूगल अकाउंट से बहुत ही अच्छा अकाउंट है Supercell Account, ठीक है। तो अगर आप लोग गूगल अकाउंट में खेलते हो तो अभी के अभी जाके Supercell Account कर लो, क्योंकि गूगल अकाउंट में जो है आईडीज़ बहुत ज़्यादा हैक होते हैं भाई, तो इसीलिए जो है Supercell Account बेस्ट है, ठीक है। दूसरी बात, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि Supercell Account हैक नहीं होते, Supercell Account भी हैक होते हैं भाई, आपको ये जानना चाहिए। फिर भी Supercell Account में बहुत ज़्यादा सेफ्टी है। जैसे Supercell वालों ने अकाउंट प्रोटेक्शन का जो है दे के रखा है, आप अकाउंट प्रोटेक्शन ऑन करोगे तो आपका जो है बहुत ज़्यादा सेफ होता है। और तीसरा जो है भाई, डोंट शेयर योर आईडीज़, ठीक है। जो आईडी है ना वो शेयर मत करो, क्योंकि आप अगर आईडी शेयर करोगे तो उससे थ्रू भी जो है हैकर या ऐसा भाई बहुत सारे जो है फिशिंग करते हैं आईडी को, तो वो भी एक दिक्कत है। अगर आप लोग शेयर करते हो तो मैं बोलता हूँ शेयर मत करो, क्योंकि शेयर करने से बहुत ही ज़्यादा ऐसे प्रॉब्लमों का मतलब सामना करना पड़ेगा, और ऐसे हादसे हो भी चुके हैं बहुत सारे। फिर और एक बात, जो ईमेल शेयर करते हैं, मेन तो यही बात है, ईमेल शेयर मत करो। वो गूगल अकाउंट हो, गूगल अकाउंट है तो तो करो ही मत, और Supercell Account है तब तो और करो मत, क्योंकि ये जो है और एक कारण है आईडीज़ हैक होने का कि हम लोग जो है ईमेल शेयर करते रहते हैं बहुत सारे। जैसे मैं पकड़ लिया, मैं मेरे पास है, फिर मैंने किसी एक दोस्त को दे दिया, फिर और किसी एक ने मांगा, तो ऐसे करके चार पाँच के पास हो गया, तो उसके थ्रू जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। एंड उससे उसके वजह से आईडी हैक होने का भी भाई बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है, तो ये मत करो, ठीक है। एंड और एक बात, जब तुम लोग भाई ईमेल शेयर करते हो ना, उसके थ्रू मतलब क्या होता है कि हैकर जो है डिवाइस में कैसे पता नहीं घुस जाता है, ठीक है। बहुत सारे मैंने वीडियोस देखे हैं ऐसे, गूगल में भी चेक किया है कि ये जो ईमेल हम लोग शेयर करते हैं वही गलती होता है, ईमेल शेयर नहीं करनी चाहिए। और अगर आप लोग अपने आईडीज़ को सेफ रखना चाहते हो तो भाई गेम पे जो है कुछ ना कुछ हो सके तो परचेज करके रखो। मैं बोल रहा हूँ, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप गोल्ड पास परचेज करो या कोई सीनरी परचेज करो। ऐसा भी होता है कि 29 का जो है छोटा-छोटा पैक आता है, कभी-कभी ऑफर आता है बहुत ही कम का 29 का, तो वो ख़रीद के रखो। उसका एक कोड मिलता है, परचेसिंग कोड, तो वो आप अपने आ, मोबाइल में जो स्क्रीनशॉट रख लो या आप कहीं पर किसी आ, फाइल में उसको सेव करके रख दो। कभी भी अगर आपके आईडी में दिक्कत आता है तो उससे आप जो है इजीली रिकवरी कर सकते हो, ठीक है।
ये कुछ जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है एंड ये सब चीज़ें कभी भी मत करना, आईडी के साथ शेयर तो बिल्कुल ही मत करना। और हो जितना हो सके सब आपके पास दो तीन आईडीज़ है तो अकाउंट प्रोटेक्शन ऑन करके रखो, ठीक है। वो और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। और एक बात, अगर आपको मतलब कभी आप लोग टूर्नामेंट वूर्नामेंट खेलते हो, ऑफिशियल टूर्नामेंट खेलते हो, ठीक है, Clash Of Clans वालों की, तो ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना कि अगर शेयर आईडी होगी तो जो है Clash Of Clans वाले आपकी आईडी को जो है बैन करवा देते हैं। तो इसीलिए आईडी शेयरिंग ना करिए, हम तो यही बोलते हैं, क्योंकि एक टाइम में हमने भी किया था तो अभी हम नहीं करते। तो यही बोलना था फिलहाल के लिए। आज का वीडियो जो है हम यहीं पर एंड करते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आपका जो है प्यारा एक लाइक और आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही मतलब फ़ायदेमंद है और हमारे लिए मोटिवेशन भी है, तो करिए यार। और बाकी का भाई हम यहीं पर वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं और एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंड भाई आईडी शेयर मत करिए।